इंडिपेंडेंट डे हो या रिपब्लिक डे, ट्राई कलर का टिफ़िन बनाना ही होता है। अगर आपके बच्चे भी किसी टिफ़िन कंपटीशन में जा रहे हैं तो आप ये रेसिपी ज़रूर सीखिए, बहुत ही हेल्दी होने वाली है और प्राइज़ विनिंग रेसिपी है ये। तो शुरू करते हैं आज की रेसिपी। मैंने यहाँ पर एक चम्मच बटर लिया है। अभी मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा लहसुन और थोड़ी सी प्याज। आप कोई भी वेजिटेबल इसमें ऐड कर सकते हैं। अगर आपके बच्चों को मशरूम पसंद है तो आप मशरूम भी डाल सकते हैं, क्योंकि हम सबसे पहले वाइट कलर तैयार कर रहे हैं जो कि हम बनाएंगे चावल से। ये थोड़े से चावल लिए हैं हमने उबले हुए और इसमें मैं ऐड करूँगी अब थोड़ा सा नमक। आप सीजनिंग के लिए चाहे जो भी ऐड कर सकते हैं, आपका जो बच्चा जिस चीज़ को अच्छे से खाता है, क्योंकि टिफ़िन हमें वही देना चाहिए जो हमारा बच्चा अच्छे से खाता है। मैंने इसमें ऐड किया है थोड़ा सा ब्लैक पेपर और ऑरिगेनो और थोड़े से चिली फ्लेक्स। मेरे बच्चों को यही पसंद है। अगर आपके बच्चों को जीरा या धनिया उन सब चीज़ों का फ्लेवर अच्छा लगता है तो आप वो ऐड कीजिए। हमारा वाइट कलर तैयार हो गया है। अब मैंने ये रोटी बनाई है पालक से और एक बनाई है गाजर से। मैंने पालक को पीस लिया है, बिना उबाले पीसा है और उसमें मैंने आटे को गूँथ लिया है और मैंने इसमें नमक भी ऐड की है। दूसरी रोटी मैंने गाजर से तैयार की है। गाजर पीसकर उससे आटा गूँथा है और नमक ऐड की है। आप चाहे तो इसमें और भी कोई मसाले और भी चटपटा बना सकते हैं ऐड करके। मैंने आक, ये आकार काटा है, आप जो चाहें आपके बच्चों को जो पसंद है उस आकार में काट सकते हैं रोटियों को। अभी कढ़ाई में बटर ले लिया है और उसमें थोड़ा सा डाला है लहसुन और गाजर। इसको हाफ फ्राई करेंगे। हल्का सा सौटे करने के बाद हम इसमें रोटियां ऐड करेंगे जो हमने पीस करके रखी हुई थी गाजर के से जो हमने तैयार किया था आटा उसकी। अभी हम इसमें सीजनिंग के लिए जो आप चाहें वो आप डाल सकते हैं मसाले। मैंने इसमें नमक ऐड किया है और चिली फ्लेक्स, ब्लैक पेपर और ऑरिगेनो। यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ मोमो चटनी, मैंने बनाई थी। अगर आपने अभी तक मोमो चटनी रेसिपी नहीं देखी है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूँगी। आप चाहें तो सॉस भी ऐड कर सकते हैं। इसको पाँच मिनट सौटे किया है और निकाल लिया है। अभी कढ़ाई में फिर से हमने बटर डाला, फिर से लहसुन डाला और फिर से अब हम इसमें डालेंगे शिमला मिर्च। शिमला मिर्च को भी हम हल्का सा सौटे करेंगे। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे पालक। हमने पालक से आटा गूँथा था। अभी हम इसको अच्छे से सौटे करेंगे। उसके बाद सीजनिंग के लिए सेम प्रोसीजर, आप जो भी पसंद है आप वो ऐड कर सकते हो। मैंने इसमें सॉस ऐड कर रही हूँ, थोड़ा सा नमक भी ऐड करूँगी बाद में, और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा ऑरिगेनो, ब्लैक पेपर।
ये मिक्स करने के बाद मैं ऐड कर रही हूँ यहाँ पर सोया सॉस। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब ये मैं नमक ऐड कर रही हूँ। उसके बाद हम इसमें जो हमने पालक से आटा तैयार किया था, उसके जो हमने बाइट बनाई थी, वो हम ऐड करेंगे। इसको भी हमें तीन से चार मिनट सौटे करना है और हमारा टिफ़िन हो गया है तैयार, झटपट बनकर तैयार हो गया है और इसमें हमने बच्चे को सब कुछ दिया है। हमने इसमें वेजिटेबल्स दी हैं, हमने इसमें रोटी दी है, हमने इसमें चावल भी दिया है। तो है ना हेल्दी और झटपट बनने वाली रेसिपी। अगर आपको लगता है कि अगर आप सुबह सुबह रोटी बनाना और ये सब करना मुश्किल है तो आप रोटी रात में भी बना कर रख सकते हैं, क्योंकि बोलते हैं कि रात में जो रोटी बनाते हैं और सुबह हम उसको खाते हैं तो उसमें फाइबर ज़्यादा होता है, तो इजी भी हो जाएगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए।